हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे methi ke parathe. methi ke parathe सर्दियों में नाश्ता हो या फिर सफ़र में कहीं लेकर जाना हो, इसके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है। बहुत ही बढ़िया परतदार पराठे बनके तैयार हुए हैं। खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए methi ke parathe कैसे बनाते हैं। यहाँ पे 300 ग्राम मेथी को धो के अच्छे से साफ करके छोटे-छोटे एकदम बारीक काट लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून तेल। तेल को हमें एकदम तेज गरम करना है। जब तेल बहुत ज़्यादा गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे आधा टेबलस्पून जीरा। जीरा जैसे ही अच्छे से पक जाए तो तुरंत ही इसमें डाल देंगे मेथी और इसे दो मिनट तक भून लेंगे। तेल अच्छा तेज गरम होने से मेथी में स्मोकी फ्लेवर आ जाता है। बस दो मिनट तक हम इसको चलाते हुए भून लेते हैं। और ये देखिए मेथी एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसे कढ़ाई में से निकाल लेते हैं। प्लेट में निकाल लेंगे जिससे कि ये जल्दी ठंडे हो जाएँगे। तो ये देखिए अब हम डो बनाते हैं। डो बनाने के लिए यहाँ पे लिया है डेढ़ कप गेहूँ का आटा, आधा कप बेसन। अब इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अजवाइन। इसे हाथ से रब करके अच्छे से क्रश कर लेंगे। आधा टेबलस्पून काली मिर्च पाउडर, आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर, आधा टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टेबलस्पून नमक स्वाद के अनुसार। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून फ्रेश मलाई, घर की दूध पे जमी हुई मलाई है। एक टेबलस्पून क्रश किया हुआ अदरक, दो हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कटा हुआ, एक कप धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। सबको हाथ से अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमने जो मेथी के पत्तों को भून के रखा था वो इसमें डालेंगे। अब ये ठंडे हो चुके हैं और इसके बाद इसे अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए हम इसका सॉफ्ट डो बनाएंगे। तो मेथी में जितना पानी था उससे हमने आटे में मिक्स कर लिया है। अब बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी हिसाब से डालते हुए इसको मिक्स करते हुए डो बना लेंगे। और डो सॉफ्ट होना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। ये देखिए डो बन गया है। तो अब हम इसे ढक के 10 मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। अब हम डो में एक टेबलस्पून तेल और डाल के इसको अच्छे से थोड़ी देर तक, एक से डेढ़ मिनट तक और गूँथ लेते हैं, जिससे कि ये डो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और पराठे एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो चलिए अब हम इसके पराठे बनाते हैं। डो रेडी हो गया है। पराठे बनाने के लिए डो में से जितना बड़ा पराठा बनाना है उतना लोई लेके इसका पेड़ा बनाएंगे और इसे गेहूं के आटे से डस्ट करके बेलेंगे। आटा डस्ट कर लेने से ये चिपकता नहीं है। इस तरह से गोल बेल लिया है। अब हम परतदार पराठे बना रहे हैं, परतों वाले पराठे, तो इसलिए घी लगा के ऐसे फोल्ड कर देंगे और जितनी बार फोल्ड करेंगे उतनी बार घी ज़रूर लगाएंगे। तो इसे दो बार फोल्ड करके ऐसे तिकोन पराठा बना रहे हैं। सभी परतें बहुत ही अच्छे से खिल के आए इसलिए घी लगा लिया है और इसे तिकोना बेल लेंगे। तो इस तरह से हम इसे बेल लेते हैं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो एक पराठा बेल लिया है, ये देखिए। तिकोन या फिर गोल पराठा भी बना सकते हैं आप। अब इसी तरह से एक और बना के दिखाती हूँ। लोई से पेड़ा बनाएंगे और गेहूं के आटे में डस्ट करके इसको बेल लेंगे। अब घी लगा के इसको फोल्ड कर लेंगे और तीन कोने वाले पराठे इस तरह से बेल के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, तो इस तरह से हमने यहाँ पर तीन पराठे बेल के तैयार किए हैं। तो चलिए इन्हें सेक लेते हैं। पराठा बनाने के लिए यहाँ पे मोटे तले का लोहे का तवा लिया है। तवा गरम हो चुका है। तो अब हमने जो पराठा बना के रखा है वो तवे पे डालेंगे और इसे 10 से 15 सेकंड तक एक तरफ से सिकने देंगे। अब ये पराठा एक तरफ से सिक चुका है तो इसे पलट लेते हैं और ऊपर वाले हिस्से पर घी लगा लेंगे और इसे फैला लेते हैं।
अब पराठे को पलट के दूसरी तरफ से फिर से सेकेंगे और सभी तरफ से घुमा के पराठे को अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए, अब इसे फिर से पलट लेते हैं और इसे भी किनारों से दबाते हुए अच्छे से सेक लेंगे। अलट पलट के methi ke parathe को सेकने के बाद ये देखिए एक पराठा सेक चुका है। एक और पराठा सेक के दिखाती हूँ। तवे पे पराठा डालेंगे और जब ये एक तरफ से हल्का सिक जाए तो इसे पलट लेंगे। ऊपर की तरफ घी लगा के इसे फैला लेंगे घी को और पराठे को पलट के इसे दूसरी तरफ से सेक लेंगे। सभी तरफ से किनारे से दबाते हुए सेकेंगे और ये पराठा एक तरफ से सिक चुका है तो अब हम इसे पलट लेते हैं और दोनों तरफ से अलट पलट के हमने ये देखिए दूसरा पराठा भी सेक लिया है। इसी तरह से एक एक करके सारे पराठे हमने सेक लिए हैं। बहुत ही बढ़िया बने हैं methi ke parathe. इनकी परतें कितनी अच्छी बनी हैं, ये देखिए मैं आपको परतें खोल के दिखा रही हूँ। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट पराठे बनके तैयार हैं। इसे आप अपनी पसंद के दही, अचार, चटनी किसी भी चीज़ के साथ खाइए। इन सर्दियों में ये methi ke parathe ज़रूर बनाइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।